और चलिए अब बात करेंगे कांग्रेस विधायक अदिति सिंह की। अदिति सिंह की सदस्यता समाप्त करने के लिए कांग्रेस नेता आराधना मिश्रा ने विधानसभा अध्यक्ष के सामने याचिका दाखिल की है। उन्होंने कहा है कि अदिति सिंह ने 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के मौके पर हुए 36 घंटे के विशेष विधानमंडल सत्र में हिस्सा लिया था, जिसको लेकर उनकी सदस्यता समाप्त करने के लिए आराधना मिश्रा ने याचिका दी है। तो एक बार फिर से अदिति सिंह सुर्खियों में है। गांधी जयंती पर यूपी सरकार ने विशेष सत्र बुलाया था, जिसमें पार्टी लाइन से तर जाकर अदिति सिंह ने शिरकत की थी और तभी से लगातार पार्टी के भीतर खाने उनके लिए विरोधाभास के जो सुर हैं वो साफ तौर पर सुनाई दे रहे हैं। और अब आराधना मिश्रा जो कि कांग्रेस नेता हैं, उन्होंने एक याचिका दाखिल कर अदिति सिंह की सदस्यता रद्द करने की मांग की है।
कांग्रेस ने रायबरेली सदर से पार्टी के विधायक अदिति सिंह की विधानसभा सदस्यता खत्म करने के लिए अब एक याचिका जो है वो यूपी विधानसभा अध्यक्ष के पास दायर की है। और हमारे साथ इस पर बात करने के लिए विधानमंडल दल की नेता आराधना मिश्रा मोना जी। आराधना जी, अब आप लोगों ने याचिका दायर कर दी, लेकिन कहा जा रहा है कि बहुत देर आपने की। उन्होंने पार्टी व्हिप का उल्लंघन अक्टूबर में किया, नवंबर खत्म होने जा रहा है, और तब किया जब वरिष्ठ कांग्रेसी नेताओं ने इस पर सवाल उठाए।
आ, मैं इस बात को स्पष्ट करना चाहती हूँ कि जब 2 अक्टूबर को विशेष सत्र का आह्वान किया था और पार्टी ने, कांग्रेस पार्टी ने निर्णय लिया था कि हम इसका बहिष्कार करेंगे, पर और थ्री लाइन विप भी जारी की थी पार्टी ने, पर अदिति सिंह जी ने उस विप का उल्लंघन करते हुए वो सदन की कार्यवाही का हिस्सा बनी। चार अक्टूबर को ही उनको कारण बताओ नोटिस इशू की गई थी, जो वर्तमान में उस वक्त सीएलपी लीडर थे अजय कुमार लल्लू जी ने इशू की नोटिस, उसका जवाब उन्होंने नहीं दिया। जो नियम है उसके बाद उनको एक सेकेंड नोटिस इशू करी गई। वो सेकेंड नोटिस नवंबर के महीने में इशू की गई, जिसका कोई जवाब उन्होंने नहीं दिया। अब जो जिस तरह जो प्रक्रिया है उसका पालन हमने किया है और कल माननीय विधानसभा अध्यक्ष के समक्ष हमने याचिका प्रस्तुत की है शेड्यूल टेन के अंतर्गत कि उनकी अदिति सिंह जी की सदस्यता को रद्द किया जाए और ये जो भी किया गया है ये पूरे नियम को फॉलो करते हुए हमने किया है।
वो केवल विधायक नहीं है बल्कि जो महिला कांग्रेस है उनमें भी उनको अहम जिम्मेदारी मिली हुई, जो Social Media पर आप लोगों ने मुहिम चलाई उसकी भी जिम्मेदारी मिली हुई थी। तो क्या ऐसा तो नहीं होगा कि अगर वो माफ़ी मांग लें या फिर आला कमान ये कह दे नहीं नहीं इनकी सदस्यता का ख़त्म नहीं करना है, वापस ले लीजिए, तो वो वापस भी लिया जा सकता है?
देखिए, ये ये उनको दो मौके दिए गए अपने अपना जवाब प्रस्तुत करने का। अब मुझे लगता है कि पर्याप्त समय मिला और एक तरफ तो लोग ये कह रहे देर हो गई, दूसरी तरफ ये कहा जाए कि उनको मौका नहीं दिया गया, तो ये दोनों कॉन्ट्रडिक्टरी बातें हैं। मैं ये मानती हूँ कि उनको पर्याप्त मौका दिया गया और नियम के अनुसार उनको मौका दिया गया, उनका कोई जवाब पहले भी नहीं आया। अगर वो अपना जवाब प्रस्तुत कर देती या अपनी बात पार्टी हाईकमान के सामने रखती और नियमता अगर वो सही होता तो ज़रूर उस पर कार्रवाई होती ना होती है तो समय तय करता। पर आज की जो परिस्थिति है उसमें ये स्पष्ट है कि उन्होंने पार्टी विप का उल्लंघन किया, उन्होंने अनुशासनहीनता की और पार्टी विप के उल्लंघन और अनुशासनहीनता की वजह से उनको ये याचिका हमने प्रस्तुत की है। कांग्रेस पार्टी एक विचारधारा है और विचारधारा में कभी हमने समझौता नहीं किया।
आपने सुना क्या कहना है विधानसभा में कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता आराधना मिश्रा साफ तौर पर कह रही हैं कि अदिति सिंह को दो बार कारण बताओ नोटिस दिया गया, लेकिन जब उन्होंने उसका जवाब नहीं दिया तो अब कांग्रेस ने एक याचिका दायर कर दी है और जो विधानसभा की परंपरा है उसी हिसाब से अब अध्यक्ष की तरफ से एक नोटिस उनको जारी किया जाएगा। लेकिन इतना ज़रूर तय है कि कांग्रेस अपने स्टैंड पर खड़ी रहेगी और इसे वापस नहीं लेगी। कैमरा सहयोगी जितेंद्र के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को YouTube पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा Twitter हैंडल है twitter.com/abpganga।